हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Infinix Smart 8 Plus phone में आप लोग navigation bar को kaise change kare सकते हो। अगर आपके पास एक Infinix Smart 8 Plus phone है और इस फ़ोन में जो है आपको navigation bar को change करना है, आपके जो यहाँ पर नीचे buttons दिए गए हैं, या अगर आपके फ़ोन में buttons नहीं है गाइस, गेस्चर वाला जो है नेविगेशन है, तो कैसे आप लोग इन बैक buttons को लगा सकते हो, मतलब navigation bar को change कर सकते हो। तो आज के वीडियो में मैं यही बताऊंगा गाइस आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। navigation bar को change करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सिस्टम का, तो इस सिस्टम के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक सिस्टम नेविगेशन का ऑप्शन मिलेगा, तो इस सिस्टम नेविगेशन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही यहाँ पर आपको दो navigation bar देखने को मिलेंगे, गेस्चर navigation और थ्री बटन नेविगेशन। तो अगर आपको navigation bar को change करना है तो यहाँ पर से जो है दूसरे navigation bar पे आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करते ही आपका जो navigation bar है वो चेंज हो जाएगा। देख सकते हैं मेरा navigation bar change हो चुका है। अभी जो है मुझे गेस्चर वाले navigation bar को यूज़ करना होगा। अगर आपके फ़ोन में पहले से ही गेस्चर वाला है तो आप लोग इस थ्री बटन नेविगेशन पे क्लिक कर सकते हैं, तब भी आपका navigation bar जो है वो चेंज हो जाएगा। तो आप लोग अपने हिसाब से जो भी आपको जो है यूज़फुल लगे आपको उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद उसको आप लोग यूज़ कर सकते हो। अगर अगर आपको यूज़ करना नहीं आता तो आप लोग यहाँ पर ट्यूटोरियल देख सकते हो, यहाँ पर सिखाया जा रहा है। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Infinix Smart 8 Plus phone में navigation bar को change कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।